आई शौक पहले अल्ला की हम दो सना करो पढ़कर दुरूद पाक तखैयुल बजा करो दिल की मुराद पूर करेगा सभी खुदा तुम दास्तान अल्या अल्हा लिका करो ये हकीकत है जनाब शौक कहते हैं कि ऐ शौक पहले हम आई शौक पहले अल्ला की हम दो सना करो पढ़कर दुरूद पाक तखैयुल बजा करो दिल की मुरादें पूरी करेगा सभी खुदा तुम दास्तान अल्या अल्हा लिका करो इसलिए तो कहना है लिखा है ये बयान किताबों से दोस्तों लिखा है ये बयान किताबों से दोस्तों हजरत निजामुदीन के हालात अब सुनों हजरत निजामुदीन के हालात अब सुनों लिखा है ये बयान किताबों से दोस्तों हजरत निजामु दीन के हालात अब सुनो कर दोड़ा दोड़ा आपके दादा से शुरू कर रहे हैं कौन थे आपके दादा वालिद वालदा मुलादा कीजें सैयद अली थे बासफा दादा जनाब के सैयद अरब बुखारी थे नाना जनाब के उनका वतन बुखारा था मशुहूर शखस थे हिजरत वो करके पहले तो लाहौर को गए कुछ दिन कयाम करके वो लाहौर से चले जाकर बदाईों शहर के बाशिंदा हो गए हजरत निजाम अदिन उलिया के वालिद और दादा नाना सब बुखारा के रहने वाले थे वहां से आप पूच करके लाहौर होते हुए यूपी में हिंदुस्तान के मुलक यूपी में जो एक शहर बदाईों पढ़ता है वहां जाकर मुकीम होते हैं और क्या करते हैं समात कीजे उस दम बदाईों शहर की शहरत थी चार सू इल्मों अमल की रोशनी फैली थी कूबकू घर घर था चर्चा दीन का सब में खुलूस था इमान उ इत्तका से बदाईों था पुर्जिया हर दिल में हक का जोश औ अदब बे पनाह था उल्मा औ सूफिया की वो आमाजगाह था वल्यों ने उसको खूब नवाजा था करम से आा के ठहरे अल्लह वाले अर्ब औ अजम से मिलती ना क्यूं बदाईों को ये शान फराजी रौनक फजा थे अल्या गाजी औ नमाजी उनके करम का आज भी दरिया है मोजिजन हैं पुरबार आज भी उस शहर के चमन यानी बदाईों शहर को पुर नूर कर दिया इन सबने मिलकर सबने बदाईों शहर को पुर नूर कर दिया यानी बदाईों शहर को पुर नूर कर दिया और छोटे बड़े सरकार ने मशूर कर दिया छोटे बड़े सरकार में मशूर कर दिया छोटे बड़े सरकार में मशूर कर दिया छोटे बड़े सरकार में मशूर कर दिया यानी बदाईों शहर को मशूर कर दिया और छोटे बड़े सरकार ने पुरुनूर कर दिया बड़ाईों के ही दूसरे बजरुग हजरत सुल्तान आर्फीन जिनसको लोग बड़े सरकार कहते हैं और हजरत शाहब अद्रुद्दीन जिनको छोटे सरकार कहते हैं बदाईयों शेर को उनके नाम से भी बहुत शौरत मिली है लेकिन अब आपके वालिद का हाल सुनिए निजाम अदीन अउलिया के वालिद जनाब स्यद एहमद थे आपके तारीख है गवाह मादरजाद वली थे बीबी जुलेखा कहती हैं अम्मी जनाब की पैदा हुए जो आप तो एक रोशनी हुई सूरत में थे हसी बड़े चेहरे पे नूर था आँखों में चमक और जलाल शौर था जब उम्रे पाक हो गई थी पांच साल की तकलीफ सही आपने रंजो मलाल की सद में उठाए बारे घम सद में उठाए बारे घमे बेहसाब के दुनिया से कूच कर गए वालिद जनाब के आपकी उम्र जब पांस साल की जी तो आपके सर से वालिद का साया उड़ जाता है फिर मकतब में भेजमाने जो पढ़ने के वास्ते एक पारा पढ़के आप सब कुर्वान पढ़ गए हजरत अलाओ दीन से जब पढ़ ली कदूरी दस्तार दी उस्ताद ने जो आपने बांधी शमसुल मलक से आपने तफसीर और फिका हिकमत गिरात हिंद सा इल्मों अदब पढ़ा जब पढ़ लिया बदायों में सब इल्म जाहिरी तो मा के साथ आपने देहली की राह ली अल्ला हरे देहली की तकदीर देखिये अल्ला हरे देहली की ये तकदीर देखिये महबूब इलाही वह मस्कून हो गए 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 जब आप बदाईयों से पढ़ाई लिखाई करके फारिग हुए तो आपकी वालिदा बीबी जुलेखा आपको लेकर देली शहर में आती है और एक मकान कराई पर लेकर वहां रहने लगते हैं आप पिर किस किस से व Santiago से बुलाकात होती है देली हुए आकर समात कीजए लेकर मकान कराई पर रहने लगे जनाब होकर अमीन उत्दीन महद्द्स फैजजीाब हासिल किया कम उमर ही मैं आपने कमाल एक और हुआ सदमा मा का हो गया विसाल दिली में आगर आपकी वालिदा भी इंतकाल कर जाती है उसके बाद फिर पहुँचे आप खुआजा कुतब के मजार पर तो दिल में रंग मारुफत आया निकार पर हजरत निजाम अद्दीन उलिया हजरत खुआजा कुतब अद्दीन बक्तियार काकी रहमतुल्ला अले के मजार पर जिनका मजार महरुली शरीफ में है वहां जाते हैं और आपकी आँखों में मारुफत का निकार आता है वहां जाकर फिर खुआजा कुतब में और बड़ी बात हो गई मजजूब से हजरत की मुलाकात हो गई ये अर्ज की मजजूब से हजरत दुआ करें परवर्दिगार काजी बना दे यहां हमें लेकिन मजजूब बोले देखती है ये मेरी निगाह काजी नहीं इस शहर के तुम होगे बादिशा तारीफ सुनी देली में बाबा फरीद की सोचा के चल के बाबा से लें इल्म बातिनी तारीफ सुनी देली में बाबा फरीद की सोचा के चल के बाबा से लें इल्म बातिनी जब चल पड़े तो सिरसा में दो रास्ते मिले ये जो सिरसा एक मकाम है देखा होगा आपने हरियाना में वहाँ पर जाकर आपको दो रास्ते मिलते हैं एक रास्ता किसी दूसरी तरफ जा रहा था और एक रास्ता किसी दूसरी तरफ जा रहा था आप किस रास्ते पर जाते हैं सुने जब चल पड़े तो सिरसा में दो रास्ते मिले था एक अजोधन को एक मुल्तान के लिए दोनों तरफ को दिल ने किया उनके इशारा ठहरे वहीं फिर तीसरी शब आपने देखा सरकार कमली वाले सरकार कमली वाले वहां जल्व गर हुए सरकार कमली वाले वहां जल्व गर हुए सरकार कमली वाले वहां जल्व गर हुए सरकार कमली वाले वहां चल्व गर हुए और फर्माय चले जाओ अजो धन के रास्ते पर्माय चले जाओ अजो धन के रास्ते पीन दिन आप उस मकाम पर रुखते हैं सरकार दो आलम हमारे आका ताज़दान मदीना जनाब मुहम्मद ररसूल अल्लाव ताला अल्या वसल्म वहां जल्वा गर होते हैं और क्या बिशारत होती है आपको समात कीजें सरकार मुस्तफा का जो दीदार हो गया आप फर्माते हैं कि तुम ये दो जो रास्ते जा रहे हैं सरकार मुस्तफा का जो दीदार हो गया तो सीना फिर गंजी नए अनवार हो गया तारी निजाम उद्दीन पर एक कैफ हो गया बाबा फरीद कहके सफर जारी कर दिया इश्के फरीद गंजे शकर राहबर हुआ वजदानी कैफियत में सभी तैसा फर हुआ हाजिर हुए जो बारगाहे गंजे शकर में पहचान लिया बाबा ने बस एक नजर में फरमाया खूब आए हो सद मरहबा निजाम दारेन की अब निखमतें पाओगे नेक नाम बाबा ने अपनी टोपी उन्हें खुद ही उड़ा दी आप हजरत बाबा फरीद गंजे शकर रहमत लिया के यहां जब पहुशते हैं तो आपने अपनी टोपी जो थी अपने हाथ से खुद बढ़ाई हजरत निजाम दीन अलिया को और क्या फरमाया बाबा ने अपनी टोपी उन्हें खुद ही उड़ा दी फरमाया के तुम हो गए महबूब इलाही कहा के आज से तुम महबूब इलाही हो गए यानि अल्लह के चहीते हो गए उसके बाद नालें असा खरका मुसल्ला भी दे दिया करके मुरीद उनको खिलाफत भी की अता परमाया के दीगर को विलायत थी हिंद की तुम रास्ते में थे के खबर गैब से मिली फैरों के आ रहे हैं पदा यूनी एक निजाम करना तुम हिंदुस्ता की विलायत उन्ही के नाम उम्रे शरीफ उस घड़ी थी बीस साल की अधरात मिजाम उतीन उलिया की उम्र उस वक्त बीस साल के लगवक थी कहना है उम्रे शरी पूस घड़ी थी बीस साल की पाई निजाम उतीन ने मंजिल कमाल की पाईन समुदीन में मंजिल कमाल की उम्रे शरीफ उस घड़ी थी बीस साल की पाई निजाम उतीन ने मंजिल कमाल की लेकिन फिर खूब दी दुआ उन्हें बाबा फरीद ने कुछ रोज सात माहा तक खिदमत में वो रहें हदरत बाबा फरीद की खिदमत में सात महीने तक आप रहते हैं उसके बाद जब रुखसत होते हैं तो क्या हुआ रुखसत किया फिर पीर ने सज्जादा बनाकर मशगूल याद रब हुए फिर तेहली में आकर तिन रात इस कदर लगे करने मुझाहिदा इसरार गैब का हुआ हासिल मशाहिदा रहता था खान का हमें हर वक्त अजदा हम लंगर पे लोग खाते थे सब पेट भर तौाम जो आस्ता ने पाग पे आता था सवाली पाता मुराद लोट के जाता न था खाली हजरत अमीर खुसरो जो शायर अजीम थे वो भी मुरीद हो गए हजरत निजाम के हजरत अमीर खुसरो जो उस वक्त बहुत मशूर और मारूब शायर थे वो भी आपकी गुलामी में आ जाते हैं आपके मुरीद हो जाते हैं हजरत अमीर खुसरो जो शायर अजीम थे वो भी मुरीद हो गए हजरत निजाम के शाहों को रश्क आता था अजुमत पे आपकी नजरे इनायत खास थी खलकत पे आपकी कुम्राहों को भी दीन का रस्ता दिखा दिया तबलीग से इसलाम का तंका बजा दिया जब होने लगा कश्प करामात का जहूर जब होने लगा कश्प करामात का जहूर जब होने लगा कश्प करामात का जहूर शोरत हुई हुजूर की दुनिया में दूर दूर शोरत हुई हुजूर की दुनिया में दूर दूर शोरत हुई हुजूर की दूर दूर सदकातु लुटा करते थे लंगर पे आपके जुकते थे आके ताजवर भी दर पे आपके पुर्बान थे अवाम सभी उनकी जात पर लाखों मुरीद हो गए हजुरत के हात पर जाहिर हुए जो उनसे वो हालात भी सुनो कुछ मुक्तसर सी उनकी करामात भी सुनो अब कुछ करामते जो हदरत निजाम अदीन अलिया ने दिखाई मुक्तसर सी मैं पेश करने जा रहा हूं समात कीजेगा पहली करामत खुदवाई एक बाउली तो उसमें क्या हुआ जो बाउली आज भी मौझूद है निजाम अदीन अउलिया के मुजार से उत्तर की जानेब खुदवाई एक बाउली तो उसमें क्या हुआ निकला जो पानी खारी तो फिर दुख बढ़ा हुआ एक पर्चा लिखके जैसे ही डलवाया आपने पानी वो मीठा हो गया सब लोग खुश हुए काजी महयुद्दीन थे बीमार इसकदर बचने का भरोसा न था रोता था सारा घर काजी महयुद्दीन थे बीमार इसकदर बचने का भरोसा न था रोता था सारा घर सरकार सुनके देखने को उनके घर गए रखते ही कदम काजी इस तकबाल को उठे वो तंदुरुस्त हो गए बीमारी सब गई फजले खुदा से एकदम उनको शिफा मिली मौलाना बदुरुदीन ने एक रात ये देखा आप उन्ट पर सवार हुए उन्ट उल गया जब थोड़ी रात रह गई वो उन्ट आ गया फौरन उतर के आप गए अपनी खान का रब ने किया था आपको कुछ ऐसा सरफरास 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 हर रात जाके पढ़ते तेकावे में वो नमाँ रखता था खुत बुद्दीन खिल जी आप से हसद दो एक बार कर चुका था उनसे रद्दु कद ताजीम चाहता था वो खुजा निजाम से एक रोज वो कहने लगा अपने गुलाम से कहना निजाम से कि जब आजाए चांदरात हाजिर हों वो सलाम को समुझे हमारी बात वो शहर में हर गिजना कोई ढोंग रचाएं दुरवेश हैं तो कोई करामात दिखाएं माना ना मेरा हुक्म तो नीचा दिखाऊंगा तर बार में फकीर को जब रन बुलाऊंगा जाकर गुलाम ने दिया हजरत को ये पयाम जब चांदरात आए तरोशाह को सलाम हजरत ने ये जवाब दिया उस गुलाम को हर चांदरात जाता हूं मा के सलाम को बादशाख ख़वर भिजवाता है कि उनसे कहना के चांद रात वाले दिन मुझे सलाम करने के लिए आएं लेकि निजाम अदिन उलिया कहते हैं कि हम चांद रात के दिन अपनी मा के मजार पर सलाम करने जाते हैं कह देना हम नहीं आ सकते आगे क्या हुआ जाओंगा फातहा को मैं मा के मजार पर कहना ना मुझे से जिद करे मगरूर ताजवर तारीख चانद रात की आई तो क्या हुआ मिन जानिबे खुदा हुई नाजिल बूरी बला वो शाहा बाला खाने पे जाकर जो सो गया जब वो बादशाह बाला खाने पे जाकर जो सो गया तो उसके गुलाम ही ने उसे पतल कर दिया उसके गुलाम ही ने उसे पतल कर दिया उसके गुलाम ही ने उसे पतल कर दिया